हेलो नमस्कार आप देख रहे हैं वर्ल्ट रिपोर्ट इस वक्त की बड़ी ख़बर आप लोगों को बता दे कि बिहार के तमाम अंगनवारी सेविकाओं के लिए बहुत अच्छी ख़बर है क्योंकि आप लोगों को बता दे कि आप लोगों को राज सरकार के तरफ से 18,000 रुपे मांदे मिलेंगे वहीं केंदर सरकार भी आप लोगों के लिए आगे आई है और केंदर सरकार आप लोगों को PF और ESI से जोड़ने की बेवस्था कर रही है तो आप लोग जो है खबर में बढ़े रहे हम पुडूप के साथ आप लोगों को दिखाएंगे पतर जो रिलिज किया गया उसके हिसाब से दिखाएंगे हमारे पास पतर आ चुका है पतर के लोगों के खाते में अप मोटी रखम जमा होने की बारी आ चुकी है क्योंकि आप लोग भी जानते है कि कुछ दिन पहले जैसा कि आप लोगों ने आंदोलन की सुभारंब किया बिधान सभा का घिराव किया तो पुलीस परसासन ने आप लोगों के उपर पत्राव किया वाटर कैनन से हमला किया वो बात बिधान सभासातर के दौरान विपक्षी आई है और बिहार सरकार तो आगे आई ही चुकी है इसलिए क्योंकि वो जानते हैं कि अगर कुछ नहीं करेंगे तो जिस तरह के हानी कारक देखे गए हैं सत्ता भी हां से जा सकती है तो नेता तो होते ही है सत्ते के भूखे तो आप लोगों के लगातार कुछ महिनों से चल र तो एक लाइक का बटन दवा दीजिए जिससे मोटिवेशन बना रहे और आप लोगों के लिए ऐसे ही खबरे लाते रहे लेकिन एक चीज़ कहना चाहेंगे कि अगर चैनल से जोड़ना चाहते हैं इसी खबरों के लिए तो सब्सक्राइब भी कर लिजिएगा तो चलिए खब जैसा कि इस वक्त की बड़ी खबर आ रहा ही है अपडेट खबर है कि केंदर सरकार ने सभी अंगनवारी से विकाओं अंगनवारी के जितने भी कारी करता हैं उन सभी को पीफ के दाइरे में लाने की बात सरकार ने कर दिया है आप लोगों को एक राज कर्मी के तरह आप ल साहन रासी और EPFO और ESI जोर करके आप लोगों के सैलरी लगवाग 21-22,000 रुपे पर मंत होने की पूरी गारेंटी है आप लोगों को ये मालूम पढ़ जाएगा जब दो दिनों के बाद जो छट पूजा खतम होगी विधान सभा सत्र होगी उसके बाद जो कैबिनेट की फैसला आएगी उसमें आप लोगों के लिए बहुत बड़ा कह सकते हैं कि छट पूजा का गिफ्ट आप लोगों को बिहा बातों को रखेंगे जिससे आप लोगों का सारा कन्फूजन जो है दूर हो पाएगा मतलब बिहार सरकार के तरफ से भी आप लोगों को रासी मिल रही है मांदे मिलेगी और आप लोगों को कैंदर सरकार के तरफ से भी प्रोसाहन रासी पलस में E.P.F.O. और E.S.I. से प्रवाट